हेलो दोस्तों, welcome back to another new video video. दोस्तों, यदि आप लोग Bike taxi फील्ड में काम करते हैं तो आप लोगों को पता होगा कि आज के डेट में Ola, uber, Rapido और इनड्राइव ये चार कंपनी Bike taxi फील्ड में सर्विस प्रोवाइड कर रही है। बट दोस्तों, अगर आप लोगों को मैं कहूँ एक पांचवा कंपनी भी आप इस फील्ड में आ चुकी है या फिर आने वाली है और बहुत ही जल्द इन सभी कंपनियों का मार्केट खाने वाली है। जी हाँ दोस्तों, और ये जो कंपनी है ना भाई, गवर्नमेंट से अप्रूव है, मतलब गवर्नमेंट खुद इसको सपोर्ट कर रही है। जी हाँ दोस्तों, इस कंपनी का नाम है Yatri Sathi. यदि आप लोग kolkata में रहते तो इस कंपनी के बारे में जरूर सुना होगा, नाम तो जरूर सुना होगा, क्योंकि ये kolkata बेस्ड कंपनी Yatri Sathi. इससे पहले ये कैब वगैरह सर्विस प्रोवाइड करती थी, टैक्सी बुक कर सकते थे, लेकिन अब बहुत ही जल्द इसमें से Bike taxi भी सर्विस चालू होने वाली है, जो कि हम जैसे राइडर के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है, क्योंकि ये गवर्नमेंट से अप्रूव है और सबसे अच्छी बात है इसमें Zero commission भी है। जी हाँ दोस्तों, मतलब कंपनी कोई कमीशन नहीं लेगी। और आज की इस वीडियो में ना आप लोगों को यही बताने वाला हूँ कि इसमें कैसे Registration करना है। तो पूरा प्रोसेस आप लोगों को बताऊंगा कि ए टू जेड कैसे इसमें एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है और कैसे फिर Registration करना है, कैसे डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है। ओके, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा। लिंक पे क्लिक करके आपको एप्लीकेशन को सबसे पहले डाउनलोड कर लेना। एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे इनेबल लोकेशन का ऑप्शन मिलेगा, उसमें आपको क्लिक करके अपना फ़ोन का मैप ऑन कर लेना है। ओके, और टर्न ऑन पे क्लिक करके वाइल यूजिंग the app पे आपको क्लिक कर देना है। ओके, then यहाँ पे ऑटोमेटिक आप जिस सिटी में रहते हैं यहाँ पे ये सिलेक्ट हो जाएगा। नीचे लैंग्वेज सेलेक्ट का ऑप्शन मिलता है, अगर आप चाहे तो लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे सबका सुविधा के लिए मैं यहाँ पे इंग्लिश में रखता हूँ। ओके, और then नीचे कंफर्म वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है।
नीचे कंफर्म वाला ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा, जहाँ पे लिखा है डायरेक्ट पेमेंट नो कमीशन, मतलब कोई कमीशन नहीं लेगी ये कंपनी। ओके, उसके बाद hundred percent of fare goes to you, मतलब कस्टमर जो हमें पैसा देगा पूरा का पूरा पैसा हमारे जेब में आएगा। कंपनी यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा हिडन चार्ज नहीं है। और भी ये part of the open mobility revolution. Okay, तो यहाँ पे कंपनी कह रही है कि हम कोई कमीशन नहीं ले रहे हैं, जो पैसा कस्टमर देगा वो सारा का सारा हमारे पास आ जाएगा। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर देना, जिस मोबाइल नंबर से आप काम करना चाहते हैं। फिर उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को यहाँ पे सबमिट करने के बाद रजिस्टर वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना। Then उसके बाद यहाँ पे तीन ऑप्शन आएगा, Bike taxi, कार, एम्बुलेंस। तो हम यहाँ पे बाइक अपना रजिस्टर कर रहे हैं तो Bike taxi वाला ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। अदरवाइज़ कार भी अगर आप रजिस्टर करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, दोनों का प्रोसेस ऑलमोस्ट सेम है। एम्बुलेंस के बारे में ज़्यादा नहीं बोल सकता हूँ क्योंकि अभी मेरे पास उतना इन्फॉर्मेशन नहीं है। Then continue वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। उसके बाद ये चारों चीज़ आपको एक एक करके फिलअप करना होगा। तो यहाँ मैं सबसे पहले ग्रांट परमिशन वाला ऑप्शन पे क्लिक कर लेता हूँ, क्योंकि Registration करते वक्त अलग-अलग ऑप्शन पे अलग-अलग परमिशन मांगेगा। तो सबसे पहले मैं ग्रांट परमिशन वाला ऑप्शन पे क्लिक करके सारे परमिशन को अलाउ कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों पहला वाला ऑप्शन पे आ जाना व्हीकल Registration में, यहाँ पे लिखा हुआ है इंटर व्हीकल नंबर। तो व्हीकल नंबर यानी कि आपका बाइक का जो नंबर प्लेट होता है वो पूरा आपको यहाँ पे इंटर कर देना। उसके बाद अपलोड Registration सर्टिफिकेट वाला ऑप्शन पे क्लिक करके आपको आरसी बुक जो होता है या फिर ब्लू बुक बहुत कोई कहते हैं, तो उसका फ़ोटो आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। फ़ोटो अपलोड करने का दो ऑप्शन है, कैमरा और गैलरी। तो मैं कहूँगा पहले आप नॉर्मली फ़ोटो क्लिक कर लो, उसके बाद गैलरी से उसको क्रॉप करके अच्छी तरह से अपलोड कर देना। ओके, अब उसके बाद दोस्तों ड्राइविंग लाइसेंस वाला जो ऑप्शन है उस पर आपको क्लिक कर देना। इसका भी प्रोसेस बिल्कुल सेम है। ओके, सबसे पहले आपको अपना ड्राइविंग लाइसेंस का नंबर यहाँ पे इंटर कर देना हो। उसके बाद नीचे आपका डेट ऑफ बर्थ दे के अपलोड ड्राइविंग लाइसेंस वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। अब इसके बाद दोस्तों ऑप्शन है प्रोफाइल फ़ोटो। तो दोस्तों आपको अपना प्रोफाइल पिक्चर यहाँ पे अपलोड करना है। आप लोगों को और एक चीज़ बता दूं, जब आप अपना प्रोफाइल पिक्चर अपलोड करें, बेसिकली सेल्फी देना है, तो आप दिन के टाइम में दो ताकि आपका फेस पे लाइट अच्छे से हो, वरना फिर आपका वेरिफिकेशन में दिक्कत हो सकता है। और सेल्फी लेते वक्त कोई मास्क, कोई टोपी या कोई चश्मा ना पहने। ओके, अब इसके बाद दोस्तों आपको अपना आधार कार्ड यहाँ पे अपलोड करना होगा। अपलोड करने का प्रोसेस भी बिल्कुल सेम है दोस्तों। फ्रंट साइड का सबसे पहले आपको अपलोड करना होगा, उसके बाद फिर बैक साइड का आपको अपलोड करना होगा। जिस तरह से मैंने पहले बताया था कि पहले नॉर्मली फ़ोटो क्लिक कर लो, क्रॉप कर लो, उसके बाद फिर यहाँ पे गैलरी से अपलोड कर देना। ओके, अब दोस्तों यहाँ लास्ट में एक छोटा सा ऑप्शन रह जाता है इंटर रेफरल कोड। तो आप लोग चाहे तो मेरा ये रेफरल कोड यूज कर सकते हैं। यदि आप लोगों को लगता है कि मेरे इस वीडियो के जरिए आपका कोई हेल्प हो सका है तो प्लीज़ आप लोग मेरा ये रेफरल कोड यूज़ कर सकते हैं ताकि मुझे भी कुछ फ्यूचर में बेनिफिट मिल सके। ओके, अदरवाइज़ कंप्लीट Registration वाला ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद फिर यहाँ पे कंटिन्यू वाला एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, उस पर आपको क्लिक करके आप फिर एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। उसके बाद फिर आप यहाँ से ऑनलाइन आके आप फिर राइड एक्सेप्ट कर सकते हो।
दोस्तों ये था पूरा Registration का प्रोसेस। अब मुझे इस कंपनी में सबसे अच्छा चीज़ ये लगा ना भाई, Zero commission. जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ भी था कि भाई कोई कमीशन नहीं लेगी, मतलब कस्टमर का जितना भाड़ा होगा उतना ही पैसा हम लोग का एग्जैक्टली उतना मिल जाएगा। हो सके तो कुछ जीएसटी, कुछ टैक्स वगैरह, टीडीएस वगैरह हो सकता है काट सकती है, बट इसके अलावा जो कमीशन होता है वो नहीं लेगी, जो कि बाकी सारे कंपनी लेती है। आप लोग जानते ही है आज के डेट में Rapido कितना ज़्यादा कमीशन लेती है और uber का भी कमीशन कितना ज़्यादा बढ़ चुका है। Ola में खैर कमीशन नहीं लेता, लेकिन पैसा बहुत ज़्यादा कम देता है। तो ये गवर्नमेंट से अप्रूव है, गवर्नमेंट खुद सपोर्ट कर रही है, तो मुझे लग रहा है कि इसमें पैसा काफ़ी ज़्यादा अच्छा सा देखने को मिल सकता है। एटलीस्ट दस ग्यारह रुपये या फिर बारह रुपये तक देखने को मिल सकता है, जबकि Ola और Rapido में आप लोग जानते हैं इनड्राइव में सात से आठ रुपये या फिर मैक्सिमम साढ़े आठ रुपये तक मिलती है। अब दोस्तों इसके बाद अगर आप जब ऑनलाइन होंगे ना तो वहाँ पे ना आपका एंबुलेंस का एक नोटिफिकेशन आएगा कि एंबुलेंस सर्विस अभी तक यहाँ पे चालू नहीं हुआ है। तो अगर आपका ऐसा कुछ शो हो रहा है ना तो भाई डरने की बात नहीं है, मेरा भी बिल्कुल ऐसा ही शो हो रहा है, ठीक है। उसके बाद मैंने कॉल सपोर्ट को कॉल किया, मतलब पूछने के लिए कि ऐसा क्यों शो हो रहा है, क्योंकि मैंने Bike taxi में Registration किया है, एंबुलेंस क्यों शो कर रहा है। तो उन्होंने बताया कि अभी ये सर्विस kolkata में चालू नहीं हुआ है। ओके,
हो सकता है नेक्स्ट मंथ यानी सितंबर से ये सर्विस चालू हो जाएगा, उसके बाद ये एंबुलेंस का जो आ रहा है ना वो फिर हट जाएगा, उसके बाद नॉर्मल हम लोग ऑनलाइन हो पाएंगे। अभी अगर आप चाहे तो ऑनलाइन नहीं हो पाएंगे, मैंने कई बार ट्राई किया लेकिन नहीं हुआ। जितना बार ऑनलाइन वाला ऑप्शन पे क्लिक कर रहा हूँ वो एम्बुलेंस वाला नोटिफिकेशन आ जा रहा है। ओके, तो बहुत ही जल्द ये सर्विस चालू होने वाला है। और जैसे ये सर्विस चालू होना बता दे रहा हूँ, अगर कंपनी मतलब सच में Zero commission पे मतलब दे ले रही है ना, और पैसा भी अगर एटलीस्ट दस रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से देती है ना भाई, कसम से यार Ola uber Rapido ड्राइव का मार्केट फिर खत्म होने वाला भाई। जो ये लोग मनमानी कर रहा था ना अपने हिसाब से भाई, पैसा दे रही थी हम लोग को और कमीशन इतना ज्यादा ले रही थी, वो सब खत्म होने वाला। अब मार्केट में अब मजा आएगा काम करके, सच में बता रहा हूँ। अब सभी कंपनियां भाई हम लोग को अट्रैक्ट करने के लिए अलग अलग भाई स्कीम निकाले, Zero commission कर देगा, पैसा बढ़ा देगा, देखना। और ये चालू हो जाता ना भाई ये Yatri Sathi भाई, मजा आ जाएगा भाई सच में यार। तो फिलहाल दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर देना। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट और फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।